हाई विबरा, तुला राशी कैसे हैं आप सभी स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे आज हम आपके जैनुरी मन्थ की रीडिंग करने वाले हैं देखेंगे जैनुरी मन्थ आप सभी के लिए कैसा रहने वाला है,ונים क्या messages देते हैं आपके लिए और इस महिने के लिए आपके लिए क्या guidance हम वो भी देखेंगे आप सभी को Merry Christmas और इस आने वाले ने साल की धेर सारे शुब कामना हैं आप सभी को मैं divine से यही प्रात्ना करती हूँ कि वो आपकी सभी मनुकामनों की पूर्ती करें जो आपके highest good के लिए हो और यूहीं इसी तरीके से आप जो है divine path पर आगे बढ़ते रहें वो आपको सही रास्ता दिखाते रहें guidance देते रहें और आप आगे बढ़ते रहें तो चलिए start करते हैं आपकी reading friends आप से एक बात कहना चाहूंगी पहली बात इतना धेर सारा प्यार देनी के लिए आप सभी का बहुत तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया इतने अच्छे-च्छे comments करने के लिए धेर सारे likes के लिए share करने के लिए और ये चैनल को subscribe करने के लिए और जब ही आप readings को देखे प्लीज अपनी intuition को open रखिये ठीक है डिवाइन से प्रातना कीजिए कि इस वीडियो के माध्यम से वो आपको guide करें आने वाले महीने के ठीक है और receiving mode में रही है जो भी messages आपको यहाँ पर मिल रही है आपको open रहना है और अपनी intuition के accordingly आपको उन messages को receive करना है कि वो message आपके किस area में fit हो रहे है ठीक है again ये एक journal reading है हो सकता है कुछ चीज़े आपसे resonate हो हो सकता है कुछ चीज़े ना हो ठीक है तो हमेशा positive रहें ज ओम नमःशिवाई ओम नमःशिवाई ओम नमःशिवाई जय मा काली जय गुरुजी प्लीज बताएं आपकी बच्चे लिप रातुला राशी वाले जितने भी आपकी बच्चे इस वीडियो को देख रहे है जैन्वरी मंथ उनके लिए क्या लेकर के आ रहा है लिप बताना चाहते हैं आप अपने बच्चों को Justice और मैं भूलूँगी नहीं वो जो कार्ट गिरा था आपके लिए Empress का कार्ट था और bottom of the deck भी हाँ पर sun की energies oh my god यह आना ही जाता है ठीक है दिखिए एक बात बताना चाहूंगे Libras आपकी life में जो भी हो रहा हो जो भी हो रहा हो ठीक है अगर आप किसी भी तरीके से किसी तरह के challenging time period से भी गुज़र रहे हो छोटे छोटे से भी ठीक है challenges आपकी life में है positive हो जाओ positive हो जाओ क्योंकि सब यहाँ पर जो है ये month जो है जितना आपने efforts डाले हैं जो भी आपने जिस तरीके करमाज आपने करें बेसिकली वो payback होने वाले हैं आपको ठीक है आपके करमों का फल आपको इस month मिलने वाला है और ये जो करमों का फल आपको मिलने वाला है ये बहुत ही positive है क्योंकि यहाँ पर जिस तरीके के cards मुझे appear हुए है yes, definitely judgment का card भी आ गया है यहाँ पर जिस तरीके cards आपके लिए आ रहे है बहुत ही positive मन्त आप लोगों के लिए रहने वाला है बहुत ही spiritual मन्त रहने वाला है spiritually भी आप grow करोगे इस महीने और materialistic जो आपकी life है practical जो आपकी life है वो भी बहुत grow होते वे मुझे यहाँ पर दिखाए दे रही है basically यह जो energies है यह आपको बता रही है कि कुछ है आपने जो मांगा है यह सब के लिए लग-लग है क्योंकि यह एक journal reading है आप अपने-पने accordingly देखिए और अपने-अपने accordingly messages को receive कीज़ेगा कुछ आपके life में किसी चीज के बारे में आपने बहुत प्रार्थनाई करी basically ठीक है divine से आपने उस चीज को बहुत मांगा ठीक है और जिसे केते हैं नंकि वो एक divine time नहीं आ रहा था अभी तक लेकिन अब divine आपको बोल रहे हैं कि अब वो एक divine time जो है आपका आ चुका है यहाँ पर वो announcement हो रही है आपके लिए वो वक्त आपके लिए आया है और वो जो भी चीज है जो जो भी प्रात्ना जिस चीज को लेकर के भी आपने की थी वो आपको मिलने वाली है यहाँ पर मैं wish fulfillment की भी energies फील कर पा रही हूँ विद्धि स्टार काट कुछ है जो आपने wishes मांगी थी वो आपकी fulfill हो रही है divine यहाँ पर आपको वो दे रहे है ठीक है बहुत से लिब्रास की यहाँ पर spiritual awakening awakening in the sense की आप एक बहुत ही जादा मैं कहूंगी deeper level पर जा रहे हूँ connect हो रहे हूँ अपने अंदर अपने उस divine से connection को बना रहे हूँ यहाँ पर आपके अंदर peace आ रहा है आपके अंदर स्थिरता आ रही है आपके अंदर का वो जो बुद्ध है समझ रहे हैं आपके अंदर का जो बुद्ध है वो जाग रहे है ठीक है आपके अंदर का ज्यान जो है वो जागरित हो रहा है बहुत से लोगों ने यहाँ पर spiritually बहुत चीज़े मांगी हैं जैसे अपने ज्यान से जुड़ना अपनी intuition को ग्रो करना divine से connect होना मतलब वो चीज़े जो है आपकी जागरित होते हुए मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है क्योंकि यह वक्त आप लोगों के लिए जो है change का है oh my god देखो कितने back to back यहाँ पर positive card है तो definitely यह इतनी जो positivity आपके लिए आए रहे है यहाँ पर वर्ल्ड का काड़ भी दिख रहा है तो definitely यहाँ पर जिस चीज की आप अभी तक वेट कर रहे थे वो चीज आपकी लाइफ में होती भी दिखाई दे रही है ठीक है और यह वो divine time है ओके और यहाँ पर ना मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग definitely I think मैंने last time मुझे exactly याद है शायद yes मैंने last time चक्राज के लिए आपको बोला था कि चक्राज पर काम करना है तो basically हाँ पर अगर आप देखेंगे इन पर चक्राज बने होए राइट तो यहाँ आपको बताया जा रहा है कि आपके चक्राज जो है वो alignment में आ रहे है मैं आपको बोल रही हूँ न कि देखें यहाँ पर मैं कोई specific word को use नहीं करूँगे अगर मैंने खिया ना तो फिर वो गलत होगा तो आप अपने accordingly देखिएगा कोई बहुत ज़दा वैसे तो मुझे यह spiritual kind of energies नज़र आ रहे है spiritual नज़र आ रहा है बट आपके case में यह कुछ भी हो सकता है ठीक है और आपके चक्राज basically alignment में आ रहे हैं तो आप चाहे spiritual हो चाहे materialistic हो physical reality की बात हो तो जो भी चीज़ आप मांग रहे थे ना वो आपकी life में आते हुए दिख रही है तो divine सबसे पहली बात आपको यह बोल रहे है कि जो आप कर रहे हो बिल्कुल correct कर रहे हो बिल्कुल right path पर हो doubts मत लेकर के आना उसे continue करते रहे हैं अगर आपके अंदर यह doubt आ रहे है कि यह जो मैं काम कर रहा हूँ आपका crown chakra भी बहुत activate रहीगा ठीक है बहुत से downloads आपको इस समय हो सकते हैं यहाँ पर वो message भी मिल रहा है मुझे कुछ ऐसा लग रहा है कि यह मंध ना अगर कुछ distractions भी है ना अगर ऐसा कुछ होता था कि आप कुछ अपनी life में करते थे लेकिन कुछ distractions आ जाती थी ठीक है mind distract हो जाता था आपका भटक जाते थे तो उन चीजों पर आपका control हो रहा है क्यों क्योंकि आपके जो चक्रास है वो alignment में आ रहे हैं आपके चक्रास heal हो रहे हैं balance हो रहे हैं, open हो रहे हैं, activate हो रहे हैं यहाँ पर, alignment में आते भी मुझे यहाँ पर दिखाए दे रहे हैं प्लीज आप उन चीजों उसको करते रहे हैं, continue करते रहे हैं keep going, okay beautiful, impressed, sun sun की उर्जा, आपके लिए मैंने बोला ना कि आप हो सकता है आप sun and moon के साथ connected है ठीक है, sun की उर्जा ले रहे हैं अच्छे से, ठीक है यहाँ फिर हो सकता है कि आप sun की उर्जा ही आप ले रहे हैं तो वो आपको बहुत जिसे कहते हैं कि positive results यहाँ पर दिखाने वाली है आपका confidence level भी बहुत ज़्यादा high होगा मुझे यहाँ पर ऐसे दिखाए दे रहा है कि आपकी जीवन में जैसे की अंदकार हट रहा है और रोशनी positivity आपकी life में एंटर कर रही है यह energies मुझे वो बता रही है बहुत ही abundant, positive और high vibrational energies मुझे यहाँ पर believe me यहाँ पर feel हो रही है 11 number का card यह भी बता रहा है मुझे की कईना की आपकी life में यह जो month है यह balance आता हुआ मुझे यहाँ पर दिखाए दे रहा है यह थोड़ा सा disbalance हो सकता है बट आप उस पर काम करेंगे तो चीज़े balance हो जाएंगे ठीक है beautiful तो please आप इसी थरीके से आगे बढ़ते रहें specifically यहाँ पर ना किसी की प्रार्थनाएं है जो जुड़ी हुई है आपकी प्रार्थनाएं मतलब उनका जैसे की answer मिलने का ना वक्त यहाँ पर आ गया है मुझे ऐसी उग्जा मिल रही है और ये कार्डना मुझे ये भी बता रहा है my dear Libras की आप ये महीना ना बहुत ज़ादा विन्नमर रहने वाले हो divine से बहुत connected रहने वाले हो बहुत spiritual रहने वाले हो और आपकी अंदर जो है loving side आपकी जो loving energies है वो उनिकल कर भार आएगी ठीक है आप बहुत humble बहुत विन्नमर energies में tap in करोगे ठीक है मतलब एक होता है ना कि एक तो कटाक्ष रूप में आना ठीक है और एक होता है कि प्यार की उर्जा में tap in करना ठीक है तो यहाँ पर मुझे आपके लिए प्रेम की उर्जा प्यार की उर्जा आते होई दिखाए दे रही है प्यार से आप बहुत difficult से difficult चीजों को handle कर लोगे इस महीने आपको यहाँ पर बूला जा रहा है आपके अंदर का जैसे बोलते है ना कि वो प्रेम भाव जो है ओके वो प्रेम भक्ती कह लीजिए प्रेम भाव कह लीजिए सभी के लिए प्रेम कह लीजिए वो जाग रहा है यहाँ पर ओके थैंक यू भूले बाबा थैंक यू थेंक्यू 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 सो मच जितने भी आपके बच्चे लिब्रा तुला राशी वाले स्वेड़ी पर देख रहे हैं जैनवरी 2024 गिले क्या लेकर के आ रहा है बेसिकली न्याय का कार्ड है ये तो ये मन्त आपके साथ जस्टिस तो होने वाला है जो जैसा कर्म आप कर रहे हो ना उसके वैसे रिजल्ट्स आपको डूंट वरी हैं पर मिलेंगे ही मिलेंगे मतलब आप ये महीना ये नहीं बोलोगे कि मैंने इतने एफ़र्ट्स डाले मुझे उसका रिजल्ट नहीं मिला या मैंने इतना किया था और मुझे उसका रिजल्ट नहीं मिला ठीक है और ये मुझे ये भी मेसेज दे रहा है कि हाला कि ये मेसेज में देना नहीं चाहती हू पट I really don't know मुझे कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहे कि शायद उनको ये सुनने की जरूरत है कि अगर कहीं आपने कुछ अच्छे करमास किये थे किसी भी फॉर्म में तो उनकी result आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं इस वक्त में क्या रहा है लबराज के लिए lovers, exactly मैंने boula आपको आप बिल्कुल सही पात पर हो और इस direction में आगे बढ़ते रहिए ये double confirmation है आपके लिए बिल्कुल सही जा रहे हो दिको doubt मत करना बिल्कुल doubt मत करना इस उरजा पर, ओके बिल्कुल सही हुआ, बिल्कुल सही डारेक्शन पर जा रहे हूँ, ओगे, बहुत सफलता मिलने वाली है आपको, यह जो आप alignment में हूँ, इस नमें चक्राज आपकी alignment में आ रहे है, क्या रहा है Libras के लिए January मन्थ में, 10 of Cups, okay, thank you Bully Baba, क्या रहा है Libras के लिए, January मन्थ में, okay, 6 of Souls, क्या रहा है Libras के लिए, January मन्थ में, आपके बच्चों के लिए, प्ली स्काइब कीजिए, King of Pentacles, yes, मैंने आपको बोला है, हाँ पर मुझे वो energies pick हो रही है, oh my god, यह energies मुझे आपके twin flame, soulmate connection की भी बात बता रही है, 11-11 की ऊजाए हाँ पर उना, with the 10 of Cups also, okay, let's see, tower, wow, oh my god, okay, beautiful, let's see, chariot आप लोग ना, Libras एक fighter हो, fighter okay Sun ki Uja बहुत जादा आपके लिए आ रही है page of source, oh wow judgment hmm eight of swords okay knight of swords, जो है, reversed है, okay queen of pentacles blockage क्या हो सकते है, भूनिबाबा इसमिन्थ blockage क्या हो सकती है, सिम्थ blockage क्या हो सकती है, king of wands okay strength क्या है लग्रास के साथ, strength क्या है भी बाबा, your wisdom, your, the higher of end, okay, bottom of the dick है, king of swords, why, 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 okay, okay, can't do this to you, it's okay, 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 bottom of the dick here, 10 of, सो ओके माई डियर माई माई डियर लिब्रास आप लोग जो हो ना थोड़ा सा पते आपकी एनर्जीज आपका माइंड आपकी जो ओर जाय देखो आप ना पते क्या अपने लाइफ में बहुत स्टेबिलिटी चाहते हो ठीक है ये जैनवरी मन्त में भी आप मतलब आगे चाह रहे हो ठीक है ये आपके जैन्वरी मन्त की बात बता देए हूं जैन 2024 की ठीक है डिवाइन सा बहुत कनेक्टिद हो ओके और डाउन टू अर्थ भी हो जैसे मैंने आपको बोला कि एक प्रेम की भावना में टाप इन आप कर रहे हो डेफिनेटली एक मदरली हो अपने आपका ख्याल रखी रहे हो सेल्फ लव सेल्फ केर तो जाही रहे है इसके साथ ही साथ आप दूसरों की भी मतलब एक होता है ना कि हल्पिंग नेचर में टापिन कर रहे हो डिक है इसमें यह नहीं करते हो लेकिन यह एनर्जीज मुझे इस महीने की आपकी जो है अल्रडी मिल ही रही थी और आप इस महीने उस एनर्जीज में हो ठीक है लेकिन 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 मुझे कुछ ऐसा लग रहा है कि आपको जैसे ना डिवाइन कुछ बोल रहे है ठीक है क्योंकि यहाँ पर भी जस्टिस का काड है ट्रेडिशनल टैरों में जस्टिस का जो काड होता है वो एक सौड पकड़े हुए एक परसन है लेडी कह लेजिए ठीक है तो कहने का यह मतलब है कि अभी भी ना कोई एक लेसन है आपके जिंदगी में जो आपने नहीं सीखा है इसे बहुत खुले दिल से सुनियेगा अभी अगर आप बिलकुल शान्ती के माहुल में नहीं हो ना तो इस बात को बिलकुल अकेले में आपने सुननी है ठीक है अभी भी आपने कोई एक lesson नहीं सीखा है अपने जिंदगी में कहीं आप अभी भी stuck हो तीक है बार बार आपको एक lesson सीखाया जा रहा है divine की तरफ से पर आप नहीं सीख रहे हो एक same गलती आप बार बार कर रहे हो जिसको लेकर कि आपको action लेनी की जरूआत है कुछ कोई थाथ है आपकी अंदर या कुछ करना आप चाहाते हो, आपको बढ़но पता है, बहुत अच्छा से पता है कि मुझे क्या करना है, मुझे सफलता या फिर मेरे लिए क्या सही है, मैं आपको जिस बेना है, आप अपने अकॉर्डिंगly देखें आपके relationships है, आपका career है या फिर कोई other aspect है आपका ठीक है, मैं just आपको एक example के तोर पर यहां पर बता रही हूँ कि आपको ऐसा है कि आपको पता ही कि आपको इस idea को लेकर के अपनी life में आगे बढ़ना है अगर आपने इस तरहे से idea को यह जो आपको ideas आ रहे हैं किसी तरहीके में आपको बांध रहे हो मतलब चाहे वो परिवार का burden है family burden हो सकता है कोई responsibility हो सकती है या फिर आपके आपका खुदखा thought limit कर रहा है आपको कि नहीं तुम यह नहीं कर सकते तुम इसको लेकर के आगे नहीं बढ़ पाऊंगे या तुम इसे complete नहीं कर पाऊंगे या फिर तुम इसको सही से नहीं कर पाऊंगे तो वो एक doubt वाली energies आपको पूरी तरीके से खुलनी नहीं दे लिए वो आपको पूरी तरीके से जैसे कहते हैं न कि एक fool की कली होती है समझ रहे हुआ आप आप ना इतना खुल रहे हो इतना नहीं खुल रहे हो समझ रहे हो आप अपनी potential को जी नहीं पा रहे पूरी तरीके से ये काड मुझे कुछ ना वो बात को बता रहे हैं कि आपको है अभी भी कि कोई एक pattern है या फिर कोई एक lesson है जो आपको सीखनी की जरूरत है और जिस चीज को आप I think आप repeat repeat अपने अंदर चलाते आ रहे हो देखिए अभी वो हो सकता है कि आपका खुद पर doubt करना हो सकता है self doubt आपके खुद के negative thoughts आपको बोला जाता है आपको positive सोचना है आपको always positive रहना है पर वही बात जब आप implement करने लगते हो तो doubt आने लग जाते हैं जिस वज़े से ये जो night of sorts देख रहे हो ये अपने आप से reverse आया है जो आपकी growth को ना या फिर आपको अगर कहे आपको आपकी comfort zone को छोड़ने से आपको आपकी creativity से connect होने में आपको एक out of the box कुछ करने से वो चीज़े रोग लेती है ये आपके खुद के thoughts हो सकते हैं बहुत high possibilities हैं आपके खुद के thoughts क्योंकि definitely चाहे मैं कहूंगी की reasoning back side में किसी की भी हो आपका घर परिवार की reasoning हो family responsibilities की reasoning हो लेकिन आते तो thoughts ही है ना पहले तो आपके खुद के thoughts आपको limit कर रहे हैं समझ रहे हुआ तो आपको इस pattern से जो है बाहर निकलना है और divine कहे रहे हैं कि अभी ये lesson बचा है इस lesson को सीखो मुझे ऐसी energies मिल रही है यहाँ पर जैसे divine समय आपको हाथ जोड़कर के कह रहे हैं इस lesson को सीख लो इस समय यह बहुत जरुरी है यह तुम्हारी तरक्की के रास्ते खोल देगा या फिर जो भी आप बेसिकली अपनी life में चाहते हो उनको open करने वाला है कुछ है जो आपको शायद अपने अंदर ही उसको change लाने की जरुरत है डिफिनेटली कोई एक आपको बस जिसे कहते हैं कि अब आपको न वो एक धारना बना लेनी है या फिर वो एक पात को चुल लेना है मुझे इस तरफ जाना है मुझे इसे choose करना है मुझे इसे choose करने से कोई नहीं रोक सकता मेरे खुद के thoughts नहीं मेरे खुद के doubts नहीं रोक सकते मतलब वो एक धारना वो एक thought pattern को आपको यहाँ पर shift यहाँ पर change करने की ज़रूरत है बहुत अच्छे से क्योंकि definitely यह कोई चीज है यह कोई एक lesson है जो आपने अभी तक नहीं सीखा है और वो आपको पूरी तरीके से नहीं खुलने दे रहा है चैनवरी मन्त में भी वो चीज वो stuckness मुझे यहाँ पर दिखाए दे रही है वो उस चीज को implement करने से या फिर वो कुछ नया try करने से या फिर उस नहीं चीज की तरफ जाने से या अपने ही challenge, gifts को follow करने से अपने ideas को follow करने से आपको डर रहे हो आप उसको लेकर के action wise आगे नहीं बढ़ रहे हो implement नहीं कर रहे हो यहाँ पर यह मुझे problem नजर आ रही है आप लोगों के अंदर इस चीज को लेकर के confidence इसे कहते हैं गाइब हो जाता है, low हो जाता है confidently आप नहीं बढ़ सकते नहीं जा पा रहे हो और यह आपको बताया जा रहा है कि इस तरफ growth बहुत है आपकी बहुत growth है आपकी बहुत name and fame है कुछ लोगों के लिए depend करता है ना आप किस area को लेकर के देख रहे हो बहुत respect मैं आपके लिए यहाँ पर देख रही हूँ बहुत growth यहाँ पर है आपकी मतलब जितना आप अपने आपको limit कर रहे हो ना ये तो limit ही नहीं है ये limit ही नहीं है यहाँ पर ये इतना वो आगे की चीज है कि आपके लिए इतनी abundance है यहाँ पर समझ रहे हो वो satisfaction भी है तो वो growth भी है growth के साथ satisfaction समझ रहे हो पर इसे आपको थोड़ा समझने की जरूरत है इस पर काम करने की आपको जरूरत है इस महीने ठीक है beautiful क्योंकि आप अच्छे thoughts आप आपका मन अच्छा है आप वैसे आपके अंदर बुरा ही नहीं है आपके अंदर कोई दिक्कत नहीं नजर आ रही बस यह जो lesson आप एक चीज को नहीं सीख रहे हो वो आपको बोला जा रहा है कि उस pattern को खतम करो ठीक है वो उस चीज को उस चीज को finally कर डालो Libras कर डालो ठीक है कुछ है यह जिनके लिए है वो समझ गए है ठीक है और शायद यह reading उनी के लिए ही है ठीक है मतलब इतना part आगे तो मैं आपको बताई ही रही हूँ कि यह क्या आ रहा है तो yes my dear यह जो January month है यह आपके लिए क्या आ रहा है यह जो मैं बात बता भी रही हूँ पहले मैं यह नीचे वाला pattern आपके लिए complete कर देती हूं Libras ठीक है यह जो मैंने lesson सीखने की बात करी है आपको आपके ideas आपकी creativity की बात करी है मैंने यहाँ पर ठीक है आपके talent की महीं हाँ पर बात कर रही हूँ तो क्योंकि यहाँ पर आपके लिए blockage में भी ना यहाँ पर king of wants की नर्जेज आई है wants king of wants जो की बता रहा है again same problem same problem की ideas आ रहे हैं कुछ अलग करना चाह रहे हो मतलब आपको जैसे आपकी intuition ना धक्के मार रही है पर आपके thought आपको रोक के बैठे हुए है आपके intuition आपको धक्का मारती है आपके thought आपको रोक लेते है और आप उसको implement नहीं कर पाते doubt चाहते हैं नहीं होगा मुझसे नहीं होगा finally तो नहीं होने वाला यह वाले thought patterns में आप आजाते हो तो इस energy से आपको बाहर आना है समझ रहे हो और आपको देखिए जितना हो सके समय अगर आपको यह बात पता चल गई है यह क्या चीज़ां के life में किस तरफ तो मैं कहूंगी क्योंकि यहाँ पर strength में आपके लिए higher of income का card आया है देखिए या तो आप किनही से guidance लीजिए या तो आप अपने आप से जुड़िए अपने आप से इंदसेंस divine से connect होने की आपको यहाँ पर जरूरत है meditate करिए अपने मन को शांत करिए अपने अंदर balance लाइए ताकि आप इस situation को समझ करके सही तरीके से उसे handle कर पाए और आगे बढ़ पाए ठीक है बट यहाँ पढ़ना serious note पर अगर मैं बोलू तो यहाँ पर कोई person है जो आपकी इस समस्या का हल कर सकते है यह person कोई spiritual healer हो सकते है यहाँ तो देखिए आपको अपने खुद की healing कराने की यहाँ पर जरूरत है यहाँ फिर आपको अपने खुद की tarot card reading यहाँ पर कराने की जरूरत है कि कोई आपको guide कर सके कोई आपको रास्ता दिखा सके कोई आपको heal कर सके मतलब कहने का मतलब कि यहाँ पर counselling की भी मुझे यहाँ पर energies मिल रहे है कि आपको जिसे सही रास्ता मिलना चाहिए, यह मतलब कोई एक होता है न कि आपको कोई सही words से या फिर अच्छे से counselling ही कर दे आपकी कि आपका वो path open हो जाए आपके अंदर का confidence level high हो जाए और आप आगे बढ़ जाएं उस तरफ आप एक action ले लें, यह वो energies है तो आपको किसी ऐसे इंसान से जुड़ने की जरुरत है और यह वो ऐसा इंसान है जो definitely divine से connected है जिसका connection higher vibrational energies के साथ है वो आपको बिल्कुल सही तरीके सा आपको guide करेंगे और आपको जिसे कहते हैं कि एक सही रास्ता दिखाना आपको एक सही path दिखाना इस situation में कि आप exactly कर क्या सकते हो, किस तरीके से आप इस energy से बाहर आ सकते हो और जिसे कहते हैं कि वह जो विश्वास की कमी आ रही आपकी अंदर वो विश्वास जगाने में यह आपकी मदद कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि जो भी वो आपको बोलेंगे वो डारेक्टली वो चैनलिंग होगी आपके लिए परसनल तो डेफिनिटली उससे क्या होगा उससे आपका खुद का confidence level high होगा ठीक है एक तो है ना कि हम doubt में हैं हमें पता नहीं है करें नहीं करें होगा की नहीं होगा self doubt चाहरें नहीं हो पाएगा नहीं हो पाएगा नहीं कर पाएगे और यह काता है कि हाँ हमने कहीं से counseling ली या हमने कहीं से tarot card reading कराई और हमें उन्होंने ये बताया ये तो मतलब personal है ये आपके लिए personal reading है या personal आपके लिए आपको बताया जा रहा है कि yes आप ये कर सकते हो तो वो एक जिसे कहते है confirmation हो जाती है न जब तो हमारा confidence level you push हो जाता है समझ रहे हो कहने का मतलब यहां से आपको बहुत कोई guidance ये आपके specifically कोई guru भी हो सकते है जिनके guru इस physical form में है आप अपनी guru से please वो उनसे ये आपको बात करनी की जरुत है उनसे अपनी बातों को share करनी की जरुत है ठीक है और in case अगर आपकी guru इस physical reality में नहीं है और वो other relief में है तो उनसे connect होने की कोशिश कीज़े उनसे जिसे कहते हैं कि help मांगे वो for sure आपकी यहाँ पर मदद करेंगे believe me जरूर करेंगे उन पर विश्वास रखी वो जरूर करेंगे आपकी मदद ठीक है क्योंकि वो यहाँ पर है आपकी मदद करने के लिए क्योंकि कोई situation है जिसमें आप अभी भी stuck हो my dear अभी भी stuck हो और यह कहीं बाहर की बात नहीं है यह कहीं बाहर की बिलकुल बात नहीं है यह सिर्फ आपके अंदर की ही बात है ठीक है यह matter बाहर का नहीं है आपके अंदर का matter है यह येस, ओके, क्योंकि ये आपकी strength है, आपकी गुरू, आपकी जो counseling कह लीजे, जहां से आप counseling करा रहे हो, healing करा रहे हो, या फिर कोई गुरू है, अगर आपकी strength है, ये आपकी power है, ये आपकी power जिसे कहते हैं, आपको दुबारा साथ की power में लेकर के आना, ये वो काम करेंगे, स चलिए, अब देखते हैं, ये मन्त जो है, मुझे ऐसा लग रहा है, यहाँ पर जो lovers की energies है, my dear, मैंने जैसे बोला कि आप लोग एक योदा हो, ठीक है, आप लोगों ने बहुत कुछ अपनी life में देखा है, ठीक है, बहुत सारे transformations आपने अपनी life में देखे हैं, बहुत सारे इस मन्त की energies ही नहीं बता रही हूँ, अगर आप इस reading को पहले देख रहे हो, तो for sure यहाँ पर आपको उसके symptoms अभी दिखाए दे रहे हैं, आप अभी से उस energies में हो, वो blessings को आप receive कर रहे हो, ठीक है, तो ये महीना आपकी life में जिसे कहते हैं कि वो blessings आ रही है, ठीक है, lovers का card मुझे ये बता रहा है कि जो भी problems आपकी love life, आपके partner से आपको connect करने में, या फिर आप चाहे married हैं, चाहे unmarried हैं, किसी relationship में हो, चाहे आप single हो, आपकी partners, आपके twin flame, soulmate connection से आपको connect होने में, या आपकी life को smoothly, आपके relationship को smoothly चलाने में, बहुत दिक्कते यहाँ पर आई ह तो ये मन्त वो चीजे जो है balance हो रही है, आप लोगों का प्यार बहुत बढ़ रहा है, पहली बात, दूसरा, जो बीच में problems आ रही थी, वो problems को divine यहाँ पर remove कर रहे हैं, जो आपके relationship को खराब करना चाहते थे, जो ऊड़ जाएं खराब करना चाहते थे, उन ऊड़ जाओं को divine यहाँ पर finish कर रहे हैं, खतम कर रहे हैं, यह जो tower की energies आई है ना, यह tower की energies आप लोगों के लिए हैं, यह tower की energies उन लोगों के लिए हैं, जिन्नों ने आपकी life में problem create करने की कोशिश करी, ठीक है, चाहे वो किसी भी form में हो, चाहे exactly कोई third party situation थी, किसी person को ले करके, तो वो आपकी life से निकलती वे दिखाया देंगे, जिन्ने कहते हैं कि उनका कर्मा उनको pay off होगा, ठीक है, और अगर किसी ने कोई किसी तरही के dark magic किया था, तो उनका कर्मा उनको pay off होने वाला, कहने का मतलब आपकी connection, क्योंकि यह divine protection है आपके लिए, divine connection है आपका यह, इसलिए ही divine यहाँ पर protect कर रहे हैं आपके connection को, तो जो कोई आपके connection को खराब करने बीच में इस वक्त आएगा, वो बुरी तरहीके से जिसे कहते हैं कि मारा जाएगा, उसको उसका कर्मा का pay off होगा, ठीक है, मतलब उसको उसका कर्मा यहाँ पर मिलेगा, मिलेगा इस महीने, और आपकी life में वो खुशियां आएंगी, आपके life में जिसे कहते हैं कि वो difficult, जो time period था, जो आपके relationship को distract कर रहा था, जो चीजें distract कर रही थी, वो चीजें आपकी life से remove होने वाली है, basically जिसे कहते हैं कि आपका जो रिष्टे का, जिसे कहते हैं कि वो path है, उसको clear किया जा रहा है, ठीक मैं यहाँ पर देख रहे हूँ ना, जिन लोगों को यहाँ पर उनके partner या फिर किसी situation की वज़े से, जिसे कहते हैं commitment नहीं मिल रहा था, शादी नहीं हो पा रही थी, चीजें आगे बढ़ नहीं पा रही थी, अब वो चीजें आगे बढ़ेगी, अब आपको यह मंद दिख कि चीजें speed में आगे बढ़ रही हैं, उन पर actions हो रहे हैं, मुझे actions से जादा पता है, मुझे यहाँ पर क्या मिल रहा है कि वो एक final result, क्योंकि कहीं ना कहीं यह completion की बात कर रहा है, lovers and completion का card यहाँ पर आ गया है, वो भी 10 of cups की energy, तो relationship के regarding जो भी चीजें आपकी अटकी हुई या फिर आप अगर married हैं, तो आपकी life में खुशिया नहीं थी, आपकी life में आप conceive नहीं कर पा रहे थे, कोई भी issue, घर में अशान्ती नहीं, मतलब वो एक completion, वो उन problems से आप बाहर आते हुए, जैसे कहते हैं, यह कोई easy नहीं था, बाहर मतलब आपको जादू से बाहर नहीं में, ठीक है, आप एक, जैसे कहते हैं, survivor हो, ठीक है, और आपने बहुत कुछ सहा है इस situation में, तो उसका result आपको मिल रहा है, मैंने आपको क्या बोला ना, पहला ही कि justice मिलने वाला है, आपके कर्मों का, आपने जो भी कुछ किया है अपनी life में, जितना आपने divine पर भरोसा र यह वक्त आप, जैसे कहते हैं, कि happy family किसे बोलते हैं, उसको आप देख पाएंगे, उसको आप इस महीने जी पाएंगे, आपको यहां पर वो energies मिल रही है, आपके यहां पर वो energies मिल रही है, और कहने का मतलब कि, यह एक, I really don't know, यह बहुत divine मुछे बोल रहे है कि, जैसे एक होता है न, कि हम कहते हैं, dream house, जैस कुछ लोगों के लिए, उनका dream house हो सकता है, बट मुझे यह आपके लिए, वो मिल रहा है कि, यह आपका सपना था, वो एक सपना आपका, जो है, सच हो रहा है, यहां पर, ठीक है, एक खुशाल family जैसे कहते हैं, वो मुझे आपकी life में यहां पर दिखाए दे रही है, बहुत beautiful, और यह जो energies है न, देखो, यह energies मुझे यहां पर यह भी दिखाए दे रहे हैं, बहुत से लोग एक joint family से हिनना, single family में tap in कर रहे हो, आप लोग, believe me, बहुत से ऐसे मुझे लब्रास की energies यहां पर मिल रही है, अगर आपके life में issues थे, यहां पर मैं बेवज़ा नहीं बोल रही हूँ, अगर आपके life में कुछ issues चल रहे थे, या फिर कुछ चीज़ें आपको दिक्कत दे रही थी, कुछ understanding नहीं हो रही थी, या फिर कोई भी problems हो रही थी, तो कुछ यहां पर Libras जो है, joint family से single family में tap in कर रहे हो, कुछ लोग यहा यहां पर ज्यादा मिल रही है, जैनुवरी मन्त में, और यह energies मुझे यह भी बता रही है, यहां पर, कि यह जो भी time period है आपका, जैनुवरी मन्त का, basically अब आपको अपनी life में वो स्थिरता दिखेगी, चाहे आपका relationship हो, चाहे आपका health हो, चाहे आपके finances हो, आपका career हो, overall life कि हां पर मैं बात कर रही हूँ, आपको उसमें improvement दिखेगी, उसमें आपको ठेराब दिखेगा, अगर आप कहीं, अगर आपकी life में किसी area में कहीं stability नहीं थी ना, वो stability मुझे आती होई दिखाय दे रही है, मतलब जो भी कुछ changes आपकी life में हो रही है, इस महीने भी अगर, चाहे वो physical form में हो, चाहे वो internal level पर हो, तो वो आपकी जिंदगी में, आपकी life में stability लाने के लिए हो रहे है, ठीक है, तो ये एक बहुत ही अच्छी और positive energies मुझे यहां पर दिखाय दे रही है, beautiful, और king of pentacles का card देखी, यहां पर, मुझे यही message दे रहा है, कि आप लोग जो ह my dear, wow, अगर पैसो को लेकर के कोई समस्या थी न, पैसो की समस्या जैसे आपकी इस महीने दूर होने वाली है, believe me, आप बहुत सारी money को attract कर रहे हो, बहुत सारी abundance को आप attract कर रहे हो, मुझे कुछ ऐसा भी लग रहे है कि आपकी life में जैसे कोई money blockage था, ठीक है, और divine जैसे कि आपकी उस money blockage को heal कर रहे हैं, कुछ लोगों के लिए ये मैं बोलूँगी कि आप लोगों का जैसे कहते हैं कि ये कुछ lineage problem हो सकता है, मतलब lineage in the sense में आप कैसे बताओ, जैसे आपकी ancestral, ठीक है, पीछे से एक blockage create होना, एक thought pattern बन जाता है, कि पैसे आते हैं और फिर चले जाए मतलब वो टिकेगी नहीं, ठीक है, वो खुशियों के energies नहीं टिकेगी, वो पैसे के energies नहीं टिकेगी, मतलब वो कुछ एक blockage जो है, वो divine यहाँ पर इस महीने आपकी life से remove कर रहे हैं, यहाँ पर बहुत strong message है, किसी पैसों की खासकर समस्या, करियर को लेकर की कोई समस्या, business क family को लेकर के जो भी समस्या, जो मैं overall आपको बता ही चुकी हूँ, कि वो आपको situation से यहाँ से बाहर निकाल रहे हैं, बहुत ही beautiful energies है, ठीक है, बस आपको यहाँ पर जो है, किस पर काम करना है, अपने thoughts पर, अपने thoughts को change करना है, आपको, thoughts में shifting लेकर के आने, जो मैंने आपको बोला न, यह जो starting में मैंने आपको message दिया, please इस message को lightly मतलो, Libras, मुझे नहीं पता, पर मुझे intuitively वो message मिल रहा है, कि यह mostly, मतलब मैं किसी किसी की बात ही कहूँगी, mostly आप मैं से बहुत लोगों से यह energies match होने वाली है, ठीक है, तो आपको इस पर काम करने की जरूरत है, यह आ थेंकियो भूले बाबा, फ्लीज बताएं, लिब्रा दुला राशी, क्या इस मही ने, जैनुवरी मंत में क्या lesson सीखने के जरूरत है, relationships, oh my god, देखो, एक एक lesson आपके लिए तो यह आ गया, कि यह जो मंत है न, सबसे पहले तो आपको यह देखना है, आपके लिए यह बड़ी जरूरी है बात, लिब्रास, ठीक है, maybe आप हर किसी को no नहीं कहते हो, कहने का मतलब, कोई आपकी energy से, कोई आपकी vibration से match नहीं कर रहा है न, तो भी आप शायद वहाँ पर manage करने की कोशिश करते हो, मुझे कुछ ऐसा energies यहाँ पर मिल रही है, ठीक है, और divine यहाँ पर बोल रहे हैं कि आपको basically, मतलब जो आपकी vibes से match नहीं करते हैं, उन लोगों से आपको यहाँ पर distance maintain करनी की ज़र्वात है, उन लोगों की energies आपको नहीं लेनी हैं, ठीक है, और आपको इस वक्त में अपने अंदर, अपने thoughts पर आपको काम करना है, ताकि आप अपने ही vibrations जैसे, मतलब जो आपकी vibration, आपकी energies से जो लोग match करते हैं, वो आपकी life में connect हो पाएं आपसे, ठीक है, जो आपको support करें, आपको motivate करें, आपको सही रहा दिखाएं, सही path पर लेकर के आएं, जिने हम अपनी soul family बोलते हैं, ठीक है, अपनी basically soul family को attract करना, ठीक है, उसके लिए आपकी खुद की उर्जा वैसी होनी चाहिए, क्योंकि आप खुद पर बहुत doubts कर लेते हो, ठीक है, खुद ही अपने thoughts में stuck हो जाते हो, doubts ले आते हो, implement करते करते भी रुक जाते हो, तो वो क्या होता है कि आप ऐसे ही लोगों को भी attract कर लेते हो, ठीक है, तो खा करनी की जरूरत है आपको अपनी life में कि कौन आपके लिए सही है, कौन आपके लिए सही नहीं है, आपके रिष्टे जो है, वो मतलब उन पर focus करनी की जरूरत है, ठीक है, क्योंकि आपकी intuition आपको सब बता देती है, तो basically जो आपकी highest good के लिए है, जो आपको support करते हैं, जो आपको motivate करते हैं, या फिर जिने के आपके soul family हैं, जो उनके साथ आपको अपनी life में आगे बढ़ना है, और बाकी सब को जिसे करते हैं न कि यहाँ पर release करनी की, या उनसे distance maintain करनी की आपको यहाँ पर जरूरत है, यह मन्त आपको यह बोल रहा है, relationships आपके बहुत important रहने वा यह मन्त मुझे ऐसा भी यहाँ पर दिखाए दे रहा है कि आप, मतलब किसी community को आप join कर सकते हो, या फिर नए दोस्तों को आप attract कर सकते हो, नए लोगों को आप attract कर सकते हो, ठीक है, तो कहने का मतलब ऐसे ही लोगों के साथ आपको अपनी life में आगे बढ़ना है, जो आपक से बेसिकली मैच करें, ठीक है, इस चीज़ पर focus कीजिएगा, लप्रास के लिए, चैंपरी मंथ, कार्ट, एक सकते हैं, यही कार्ट आपके गिरे थे नीचे, और मैं यह इन तीनों कार्ट को यहाँ पर लेना चाहूंगी, ठीक है, बॉटम आफ देक है, न्यू विजन, ठी तो बेसिकली यह बात कर रहा है कि अभी आपकी vibrations जो है high हो रही है, आप ने तरीके से एक higher perspective से चीजों को देख रही है, ठीक है, आपका चीजों को देखने का नजरिया यहाँ पर बदल रहा है, मुझे ऐसी ऊचा यहाँ पर मिल रही है, और दूसरी बात यहाँ पर, यह ज कीजोफ्रेनिया और creator, देखें यह ना queen of source की energies है, देखें मैं आपको एक बात बताना चाहूंगी, कि आपकी खुद मतलब, जो मैंने आपको यहाँ पर already वो message दे दिया है, वही divine आपको यहाँ पर बोल रहे है, मैंने आपको बोला ना कि कुछ है, जो कोई idea, कोई किसी देखें मेरे words को थोड़ा पकड़िएगा मत, समझ रहे हैं, आप अपने से connect कीजिए इस उर्जा को, कि जिस तरफ भी जो भी आप करना चाह रहे हो, कुछ है, कुछ तो है, ठीक है, कुछ तो आपकी तरफ से create होना चाहता है, कुछ एक सच्चाई कह लीजिए, या फिर कु original idea है आपके अंदर, कुछ आप खुद एक खास हो, कुछ unique हो, समझ रहे हो, उसके साथ आपको अपनी life में आगे बढ़ना है, कुछ है आपके पास, king of wants यहां पर blockage है, तो king of wants यहां पर आपके लिए guidance भी आया है, तो basically आपको उसी उर्जा से connect होना है, उसके साथ आपको आ अपने आपको limit कर रहे हो, ठीक है, अपने जैसे कि आप खुद ही नहीं देखना चाहरे हो, खुद ही नहीं देखना चाहरे हो, आप at least try करो, I really don't know मुझे यह words divine क्यो दे रहे हैं, आप try करो, आप आगे बढ़ो, समझ रहे हो, एक risk लो, वो आपके लिए risk होगा, with discard हो सकता ह आपके लिए risk हो, लेकिन मैं बोल रही हूँ ना कि आपकी intuition आपको बोल रही है, आपकी intuition आपको push कर रहे है, two of sorts के energies आपकी intuition आपको push कर रहे है, देख रहे हो, यह person जो है, यह बिल्कुल, एक तो यह newt है, दूसरा, इस बिल्कुल U-shape में बना हुआ है, मतलब कुछ बचा बढ़े हो अपने thoughts में, यह मुझे उर्जा वो बता रही है, तो please अपनी intuition को flow में आने दीजिए, उसकी सुनिये, आगे बढ़िए, ठीक है, यह जो भी आपका दिमाग, आपका mind, आपको illusions में trap कर रहे हैं आपको, ठीक है, या फिर जो भी circumstances कह लिजए, लोग कह लिजए, आ कुछ तो है, बहुत बड़ी चीज़ है, यह जो भी है, ठीक है, यह बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ा लेसन सीखना है, बहुत बड़ा लेसन सीखना है, थेंक यू भोले बाब लेऊ च्रूश कर से स्मय थार्य के अई करने के साथ जड़ीर के था तर्थ हर्या Чब ले वेंच करने की साथ तिन्दाब श्यानात्ट हर्या हर्य करिम अ करने के दृक् है यस और रदाश। अंधिसंट अप्नये हम आपे लिए yुद्थ कम and oh my god मतलब मैं आपको जो बोल रही हूँ न एक्जाक्ली fertility का कार्ड है यहां पर जो एक्जाक्ली आपकी creativity की बात करता है ठीक है आपकी creative side की बात करता है ठीक है और यहां पर victory and success की energies है my dear देखो आपको नहीं यहां पर divine यहां पर बोल रही है आपको किसी की मदद मुझे यहां पर help मिल रही है मतलब help बता रही है divine कि आपको किसी की help लेनी की ज़रूरत है इस idea को लेकर इस चीज को लेकर के अभी यह आपके लिए spiritual help हो सकती है यह physical help हो सकती है जैसे कि मैं आपको यहां पर already बोल चुकी हूं ठीक है ही आपके जरूरत है अभी एपर वह जो support है वह आपके परिवार का support हो सकता है परिवार में से किसी person का support हो सकता है आपके spouse का support हो सकता है यहां फिर तो यांपर Divine, जिसे कहते है तो Divine का तो support हर हाल में हमें ही हमें चाहिए तो किसी की मदद आपको लेनी की यहाँ पर जरूरत है यहाँ पर Divine आपको बोल रहे हैं तभी आप यहाँ पर एक receiving equal जैसे कहते हैं giving and receiving energies में आप आओगे और तभी आपकी life में वो success और victory आप आएगी क्योंकि definitely यह बहुत बड़ा obstacle और challenge है आपकी life में मतलब बहुत बड़ी रुकावट है यह आपकी life में आगे बढ़ने से लेकिन यहाँ पर spiritually यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपके spiritual team आपको support कर रही है guidance के लिए ready है आप एक बारी मदद मांगे ठीक है आपको मदद की यहाँ पर बहुत ज़रूरत है यह energies में यहाँ पर बता रही है ठीक है देखो कुछ है यहाँ पर आपके लिए आपको थोड़ा ना अपने energies को balance कीजिए Libras, balance कीजिए balance, balance की बहुत ज़रूरत है balance, exactly आप इस posture में यह hand posture आप देख रहे हो एक यह hand posture है और एक और मैं बताते हैं यह देख लीजिए और एक होता है ऐसे करके ऐसे ठीक है, यह आपके concentration power को बढ़ाएगा आपके अंदर balance लेकर की आएगा आपको meditation में deep जाने में आपकी मदद करेगा, ठीक है meditation आपके लिए जरूरी है, देखे meditation तो बहुत ही जरूरी है चाहे कुछ भी कर लो आप, ठीक है thank you भूले बाबा final क्या message आप देना चाहोगे अपने बच्चों को Libra, तुलाराश्री वालों को January मन्त के लिए stargazing लीजे आपके intuition के लिए आगया stargazing जितना आप stargazing करोगे जितना आप moon gazing करोगे मतलब तारों को घूरना है आपको चांद को घूरना है आपको जितना आप उन्हें घुरोगे घूरोगे उतना ही आपकी intuition powers जो है वो strong होगी ठीक है और आपकी intuition जो है वो flow में आएगी ठीक है जो आप अपनी intuition को follow नहीं कर पा रहे हो उसको पूरी तरहीके से सुननी पा रहे हो अठके बड़े हो ना कहीं thoughts की वज़े से तो वो flow में आएगी चीज़े ठीक है meditation that is why मैं आपको meditation भी बोला meditation करना और ये exercise करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है new moon, full moon पर बैठ करके आप exercise कीजिए आपके लिए बहुत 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 ज़रूरी है आप बहुत pure soul हो my dear बहुत pure soul हो आपके अंदर धेरों answers है प्लीज अपने से connect हो my dear अपने से connect हो okay my dear तो yes मेरे प्यारे Libras ये थी आपकी प्यारी सी reading hope आप इससे connect कर पाएं हो आपको इससे guidance मिली हो मिली है तो please video को like जरूर कीजएगा अगर वाकिय में आपको यहां से guidance और messages मिले हैं तो please divine को thank you कहना बिलकुल मत भूलिएगा उनके प्रती grateful जरूर रहिएगा और सबसे ज़ादा important बात अपनों के साथ इस reading को जरूर share कीजएगा ताकि अगर इसमें किसी के लिए messages है guidance है तो उन तक यह message पहुँच पाए उनको यह energies मिल पाए उनके life में भी उनको guidance basically मिल पाए और अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है my dear तो please जरूर कीजएगा thank you so much for watching my video God bless you all Bye Bye